हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका learn hub यूट्यूब चैनल में। अगर आप स्टूडेंट हैं और पढ़ाई करते हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
लोगों ने चिप थिकनेस रेशियो जो कि होता है R equal to T one upon T two का डेरिवेशन और उसका फार्मूलाज देखा था, और साथ में ही हमने देखा था चिप रिडक्शन फैक्टर क्या होता है, ये सब भी देख लिया था। तो अब उससे आगे बढ़ते हुए आज हम लोग shear strain, velocity ratio और कुछ अदर रिलेशन जो होते हैं इसमें कटिंग प्रोसेस में, वो हम लोग देखेंगे और उससे रिलेटेड फार्मूला और उसके डेरिवेशन भी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं shear strain से। तो जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं स्ट्रेन क्या होता है, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। जैसे आपने स्ट्रेन वहाँ पे देखा था वही स्ट्रेन यहाँ। स्ट्रेन मेनली क्या होता है, delta X delta L upon L, मतलब चेंज इन लेंथ और ओरिजिनल लेंथ में जो रेशियो होता है उसको हम लोग स्ट्रेन बोलते हैं। तो shear strain क्यों यहाँ पे देखो, जब कटिंग प्रोसेस करते हैं तो हमारा यहाँ एक शेयर प्लेन जनरेट होता है, तो उस प्लेन की वजह से चिप थिकनेस रेशियो जो टी वन होता है और टी टू होता है इसमें चेंज आता है, अंतर होता है। देखिए यहाँ टी वन और टी टू, टी टू हमेशा बड़ा होता है, तो जो चेंज है और उसके ratio original change original length, तो उन दोनों में जो रेशियो होता है उसको हम लोग shear strain या कटिंग shear strain बोलते हैं। तो ये फार्मूला, ये फिगर आप लोग पहले ही देख चुके हैं। और यहाँ पर अगर हम इसको ट्रायंगल बनाते हैं तो ये इस प्रकार से बनता है, और ये ट्रायंगल हम लोग पिछले वाले लीड वीडियो में अच्छे से समझ चुके हैं, तो इस पे ज़्यादा ध्यान देने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये shear strain का डेरिवेशन कहीं नहीं पूछा जाता है, आपसे डायरेक्ट फार्मूला पूछा जाएगा। तो एक बार आप बस इसको देख लीजिए और आप फार्मूला ही याद कर लीजिए। तो जो उसका ए से हम लोग एन तक जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस डालते थे वो होता है यहाँ पे वाई, और बी से सी की वैल्यू होती है डेल्टा एक्स, मतलब चेंज इन लेंथ, और वाई हो गया ओरिजिनल लेंथ। तो इन दोनों का जो रेशियो होता है वही होता है shear strain या कटिंग shear strain. तो इसी को हम लोग आज फाइंड आउट करने वाले हैं। तो सब यहाँ पे देख लेंगे ट्रायंगल ए एन बी में और ट्रायंगल ए एन सी में, इन दोनों ट्रायंगल में हम लोग टेन फाइव और tan phi minus alpha calculate करेंगे। देखिए सबसे पहला ट्रायंगल था ए एन बी और दूसरा ए एन सी। अब देखिए ए एन बी और ए एन सी ये दोनों ट्रायंगल है, एक ये छोटा ट्रायंगल और एक ये बड़ा ट्रायंगल। देखिए इसमें टेन फाइव अब हम कैलकुलेट करेंगे तो क्या आएगा, A N divided by B N, ठीक है, यही A N upon B N वही लिख दिया। और जब इस वाले ट्रायंगल में हम लोग tan phi minus alpha calculate करेंगे तो हमारा क्या आएगा, C N divided by C A. देखिए यहाँ पे C N divided by sorry A N, C N divided by A N, ये वाला एंगल कर्ण है तो ये ए एन आ जाएगा हमारा डिवाइडेड बाई ए एन। तो यहाँ से हम लोग इस वाले फार्मूले से हम लोग B N A N calculate कर लेंगे और इस वाले कैलकुलेट से फार्मूले से भी हम लोग ए एन कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जो ए एन की वैल्यू वाई है, यहाँ पे मैंने बताया था ए से एन की डिस्टेंस हमने वाई मान ली, तो यहाँ पे हमने यहाँ पे वाई रख दिया, तो यहाँ पे हम लोग बी एन कैलकुलेट कर लिए और यहाँ पे हम लोग सी एन कैलकुलेट कर लिए। तो डेल्टा एक्स क्या है, डेल्टा एक्स देखिए बी से एन तक की डिस्टेंस और सी से एन तक की डिस्टेंस, अब दोनों को अगर जोड़ दिया जाए तो वो डेल्टा एक्स क्या हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोग बी एन कैलकुलेट कर लिए, यहाँ हम लोग सी एन कैलकुलेट कर लिए। अब डेल्टा एक्स इक्वल टू हो जाएगा B N plus C N. अब दोनों की वैल्यू हम लोग यहाँ रिप्लेस कर देंगे और हमारा फाइनल रिलेशन बन के आएगा वो delta x equal to Y cot phi plus tan phi minus alpha बन के आएगा, ठीक है। तो अब shear strain क्या होता है, delta x divided by Y, तो डिवाइडेड वाई को हम इस तरफ ले आएंगे तो जो shear strain हमारा आएगा डेल्टा एक्स अपॉन वाई वो आएगा cot phi plus tan phi minus alpha. ये फाइनल फार्मूला होता है आपका shear strain का, जो कि आपको याद रखना है। पहले ही मैंने बता चुका हूँ, डेरिवेशन को याद करने की या रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, नहीं आता है एग्जाम में, आपसे डायरेक्ट फार्मूले से इससे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि है velocity ratio. देखिए दो तीन चीज़ें होती हैं जब कटिंग होती है। तो पहला हो गया टी वन और टी टू में रिलेशन, जो कि होता है चिप थिकनेस रेशियो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दूसरा होता है velocity ratio. देखिए तीन प्रकार की वेलोसिटी होती हैं, एक होता है वी एस जो कि होता है शेयर वेलोसिटी वी एस, एक होता है वी एफ जिसको हम लोग बोलते हैं फीड वेलोसिटी, और तीसरा होता है आपका वी सी जिसको हम लोग बोलते हैं कटिंग वेलोसिटी, ठीक है। तो देखिए अगर टूल इस वाले डायरेक्शन में जा रहा है तो इस डायरेक्शन में जो वेलोसिटी होगी वो हो जाएगी वी सी। तो इस डायरेक्शन में हम लोगों ने V C direct V C velocity का लाइन खींच दी। उसके बाद वी एस, जो शेयर एंगल के अलोंग जो वेलोसिटी होगी वो वी एस होगा। तो इसके बाद हम लोगों ने वी एस के अलोंग, डायरेक्शन के अलोंग एक वी एस वेक्टर और खींच दिया। मुझे पता है हॉरिजॉन्टल से वी एस के जो एंगल है वो फाई है, तो यहाँ पे फाई लिख दिया, ठीक है। अब देखिए वी एस और वी एफ इन दोनों में वी एफ की डायरेक्शन में हम लोगों ने एक वेक्टर और बना दिया जिसको हम नाम दिया वी एफ। अब वी एफ जो होगा वो टूल की ऊपर सरफेस के अलोंग होगा, इसलिए ये वर्टिकल से कितना एंगल बनाएगा, अल्फा। अब देखिए ये 90 है तो ये कितना हो जाएगा, 90 माइनस अल्फा, और ये हमें पता है फाई है, और ट्रायंगल के तीनों एंगलों का जो सम होता है वो 180 होता है। जब हम pi by two minus alpha plus phi plus ninety equal to one eighty करेंगे तो हमारा sorry pi by two minus alpha plus phi plus A, इसको ए मान लेंगे, तो ए जब हम कैलकुलेट करेंगे तो आएगा pi by two minus phi plus alpha या pi by two minus phi minus alpha. ये हमारा बी एफ का ये वाला एंगल यहाँ से कैलकुलेट हो गया। अब देखिए, अब हम लोगों को पास वी सी, वी एस और वी एफ पता है और तीनों एंगल पता है, तो हम लोग यहाँ पे लामीज थ्योरम लगा देंगे। लामीज थ्योरम क्या कहती है, V S V S equal to sine pi by two minus alpha, ठीक है, और यहाँ पे V F equal to sorry हाँ V F equal to sine alpha. यहाँ से देखिए अगर हम वी सी लेंगे तो इसके सामने वाला एंगल लेंगे तो वी सी इक्वल टू हो जाएगा आपका sine ninety minus phi minus alpha. अगर हम वी एफ लेंगे, वी एफ के सामने वाला एंगल है फाई, तो V F upon sine phi, यहाँ से साइन फाई ले लिया। उसके बाद V S upon pi by two minus alpha, V S upon sine pi by two minus alpha ले लिया। अब ये हमारा लामीज थ्योरम यहाँ पे लग गई है और इसी को हम लोगों ने यहाँ पे ऐसे लिख दिया है। अब sine ninety minus pi phi minus alpha है तो इसको हम लोग कॉस लिख सकते हैं, तो इसको हमने यहाँ पे कॉस अल्फा लिख दिया और इसको हमने कॉस फाइव माइनस अल्फा लिख दिया। तो ये आपका फाइनल रिलेशन आ गया जो कि है velocity ratio में, एंगल के टर्म में और velocity ratio के टर्म में। अगर हम कटिंग वेलोसिटी और चिप वेलोसिटी को रेशियो लेते हैं तो आप ये ध्यान रखिएगा कि जो आर इक्वल टू होता है T one upon T two और आर इक्वल टू होता है V F upon V C भी होता है। कटिंग वेलोसिटी और चिप फ्लो वेलोसिटी का जो रेशियो होता है वो चिप थिकनेस रेशियो के बराबर होता है। ये स्टेटमेंट है, आप याद रखिएगा। और चिप थिकनेस रेशियो का फार्मूला आपको पता है साइन फाइव बटे कॉस फाइव माइनस अल्फा, जिसकी वजह से ये पूरा फार्मूला आपका क्रिएट हो गया। क्या है, V F upon V C equal to sine phi बटे कॉस फाइव माइनस अल्फा। और फाइनली आपका V F equal to R V C यहाँ पे आ जाएगा। कैसे, क्योंकि V F upon V C equal to R आपको पता है, तो वी एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर इंटू वी सी, ठीक है। अब V F equal to R V C आ गया। अब देखिए एम आर आर क्या होता है, material removal rate. Material removal rate होता है ये कैसे आया मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि V F equal to R V C, V F equal to R V C यहाँ यूज़ हुआ, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे ये फार्मूला क्रिएट हुआ। तो ये कैसे आया, आप जानते हैं मेटल रिमूवल रेट क्या होता है। मेटल रिमूवल रेट होता है वी टी इंटू बी, मतलब वी टी बी या वी डी एफ, कुछ भी कह लीजिए, क्योंकि B T one equal to D F होता है। तो अगर हम बी टी वन या डी एफ कुछ भी रख देंगे तो भी वो एम आर आर ही होगा, ठीक है। तो एम आर आर के वी एफ इंटू एफ के डायरेक्शन में जो चिप थिकनेस है वो टी टू हो जाएगी और उसकी जो विथ है वो बी ही रहेगी, ठीक है। तो हमने यहाँ पे V F into T two into B लिख दिया। दूसरी जगह वी सी के टर्म में लिखेंगे, वी सी और टी टू की जगह हो जाएगा टी वन, क्योंकि कटिंग वेलोसिटी जिस डायरेक्शन में उस टर्म में तो टी वन ही है और विथ आपका बी ही है, तो बी से बी से बी कैंसिल हो गया। तो यहाँ पे V F upon V C equal to T one upon T two आ गया, जो कि है आर के बराबर। तो यहाँ से हम लोग कह सकते हैं कि V F equal to R V C होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट, जो कि है chip thickness ratio in terms of length. अब अगर लेंथ के टर्म में निकाला जाए, जैसे कि हम लोगों ने एम आर आर बराबर किया था, ऐसे ही इस पूरे प्रोसेस में वॉल्यूम नहीं लॉस होता है। तो वॉल्यूम बिफोर कट अगर वॉल्यूम आफ्टर कट अगर हम बराबर कर देंगे तो जो हमारा फाइनल लेंथ और इनिशियल लेंथ था चिप का वो हमारा कंजर्व ही रहता है। तो अगर चिप के लिए हम लोग देखे जाए तो वॉल्यूम क्या होगा कटने से पहले, तो उसकी चिप थिकनेस टी वन, उसका विथ बी वन, उसकी लेंथ एल वन और उसकी डेंसिटी रो वन, जो कि बराबर होगा रो टू दूसरे उसकी नेक्स्ट लेंथ, उसकी विथ और टी टू के बराबर। तो डेंसिटी और विथ चेंज नहीं होने वाली है, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएँगे। तो बचेगा क्या, L one T one equal to L two T two. तो यहाँ से जो L two upon L one calculate होगा वो T one upon T two हो जाएगा इक्वल टू आर। तो आपको यहाँ से एक रिलेशन और मिला लेंथ के टर्म में, जो कि है चिप की लेंथ, ठीक है। तो चिप की लेंथ क्या हो जाएगी, L two upon L one equal to T two L two upon L one equal to T one upon T two, मतलब इन इन्वर्सली होते हैं ये, और T one upon T two क्या होता है आर। तो हम लोग यहाँ से कह सकते हैं L two upon L one equal to R. ये आपका एक और फार्मूला हो गया लेंथ के टर्म में, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो अभी तक हम लोगों ने जितने भी फार्मूले पढ़े वो सभी आपको याद कर लेने हैं। आगे मैं आपको न्यूमेरिकल कराऊंगा, उसमें ज़रूरत पड़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ न्यूमेरिकल्स के साथ। इस पूरे लेक्चर में कोई भी दिक्कत हुई हो तो आप मुझे कमेंट कीजिए और मुझे फॉलो कर सकते हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.